RENUKA SUGAR में आज के दिन हम लोग को क्लोजिंग देखने मिला फोर्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टी पैसे के अराउंड। देखेंगे तो स्टॉक हम लोग को बहुत इंटरेस्टिंग प्लेस पे आज के दिन क्लोजिंग करते हुए दिखा। स्टॉक ऑलमोस्ट अपने सपोर्ट के पास ट्रेड करते हुए दिख रहा है, जो कि स्टॉक का सपोर्ट है नीचे की तरफ फोर्टी टू रुपीज़ के पास। क्योंकि देखेंगे तो ऑलमोस्ट हम लोग को फोर फाइव मंथ से स्टॉक फोर फाइव मंथ से ज़्यादा स्टॉक ऊपर की तरफ हम लोग को फोर्टी टू रुपीज़ के ऊपर ट्रेड करते हुए दिख रहा और ऊपर के लेवल से एक स्लाइटली हम लोग को एक ट्रेंड लाइन में बनते हुए दिख रहा, जो कि ऊपर की तरफ अगर जब भी स्टॉक हम लोग को फोर्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर ब्रेकआउट दिखाएगा रेणुका शुगर में, जब भी फ्यूचर में कल के दिन या फिर जब भी स्टॉक में फोर्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर कोई ब्रेकआउट दिखेगा तो एक अच्छा खासा ऊपर के हम लोग को फिर से बुल रन चालू होते हुए दिख सकता है रेणुका में। क्योंकि देखेंगे तो प्रीवियसली स्टॉक ने बहुत टाइम से हम लोग को स्लो एंड स्टडी स्टॉक नीचे की तरफ गिरावट दिखाया। तो अगर एक बार स्टॉक सैंतालीस रुपए के ऊपर निकलेगा तो पहला बात स्टॉक थोड़ा पॉजिटिव हो जाएगा, फिर स्टॉक ने एक डब्ल्यू पैटर्न बना के स्टॉक ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखा सकता है। तो किसी ने इन्वेस्ट कर रखा है रेणुका में तो आप सबका स्टॉप लॉस होना चाहिए, जो कि अराउंड फोर्टी टू से लेके फोर्टी रुपीज़ के अराउंड होना चाहिए। क्योंकि जैसे स्टॉक फोर्टी रुपीज़ का लेवल ब्रेक करेगा स्टॉक टोटली नेगेटिव हो जाएगा और नीचे की तरफ हम लोग को ऑलमोस्ट थर्टी रुपीज़ तक का भी गिरावट देखने मिल सकता है। लेकिन जब तक स्टॉक फोर्टी रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक में कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपको और क्वांटिटी ऐड करना है इस लेवल पर तो बिल्कुल कर सकते हैं, या फिर एक फोर्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर और क्वांटिटी ऐड करें, क्योंकि एक बार स्टॉक सैंतालीस रुपये पचास रुपये पचास पैसे के ऊपर ट्रेड करता चालू कर देगा, स्टॉक एक पॉजिटिव एरिया में आ जाएगा और इनफैक्ट हम लोग को एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी देखने मिलेगा। तो एक अच्छा खासा फिर से स्टॉक में ऊपर की तरफ हायर हाई टाइप का मोमेंटम बनते हुए दिख सकता है। तो अगर एक बार स्टॉक फोर्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर क्लोज करता है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से पहला टारगेट होगा स्टॉक में, जो कि सिक्सटी रुपीज़ से लेके ऑलमोस्ट एटी रुपीज़ तक का होगा और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में हम लोग को ऑलमोस्ट हंड्रेड रुपीज़ तक का भी लेवल देखने मिल सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।